जीवन में कुछ काम की बातें बता रहा हूं, याद कर लीजिएगा। खुद की कमाई से कम खर्च हो ऐसी जिंदगी बनाइए। हर दिन कम से कम तीन लोगों की प्रशंसा कीजिए। खुद की भूल स्वीकार करने में कभी संकोच मत कीजिए और कोई भी दूसरे के सपनों पर मत हंसिए। आपके पीछे खड़े व्यक्ति को भी कभी आगे आने का मौका दीजिए। रोज हो सके तो सूरज को उगता हुआ देखिए। बहुत ज़रूरी हो, बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो तभी कोई वस्तु उधार लीजिए और कोई भी दूसरे व्यक्ति से कुछ जानना हो तो विवेक से दो बार पूछ लीजिए। तो कर्ज और शत्रु को कभी भी बड़ा मत होने दीजिए। ईश्वर पर पूरा भरोसा रखिए और प्रार्थना करना कभी मत भूलिए। प्रार्थना में अपार शक्ति होती है। नमस्कार, मैं हूं Kamal shrimali. आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल में और आज का राशिफल यानी कि 12 अप्रैल के इस विशेष एपिसोड में। साथ ही आपको बधाई और शुभकामनाएं जिनका आज जन्म दिवस है, मैरिज एनिवर्सरी है या कोई विशेष यादगार दिन है। तो आइए सबसे पहले बात करते हैं आज के पंचांग की। आज 12 अप्रैल 2021 को सोमवार है। आज के विशेष उपाय में अपनी राशि के अनुसार नवरात्रि में माता की कृपा के लिए कौन से रूप का पूजन करें, क्या पाठ करें, इस एपिसोड के अंत में बतलाऊंगा। संवत दो हज़ार सतहत्तर का चैत्र कृष्ण पक्ष चल रहा है। आज अमावस्या तिथि है, सुबह आठ बजे तक, उसके बाद में प्रतिपदा आरंभ हो जाएगी। नक्षत्र रेवती है, ग्यारह बजकर के अट्ठाईस मिनट दोपहर तक, उसके बाद में अश्वनी नक्षत्र आरंभ हो जाएगा। और आज चंद्रमा ग्यारह बजकर के अट्ठाईस मिनट पे अर्थात साढ़े ग्यारह बजे मीन राशि से निकल करके मेष राशि में प्रवेश कर जाएंगे। आइए अब बात करें राहु काल की। आज प्रातः सात बजकर के तीस मिनट से लगा करके नौ बजे तक राहु काल रहेगा और राहु काल में कोई भी शुभ काम करने की आज्ञा नहीं होती है। लेकिन अब जो मैं शुभ चौगड़िया मुहूर्त बता रहा हूँ उसमें सारे शुभ कार्य किए जा सकते हैं और यह समय काल है प्रातःकाल छः बजकर के इक्कीस मिनट से लगा करके सात बजकर के तीस मिनट तक और वापस दोपहर में तीन बजकर के इक्कीस मिनट से लगा करके शाम को छः बजकर के इक्कीस मिनट तक। यात्रा मुहूर्त की बात करें तो आज उत्तर दिशा में यात्रा करना शुभ है, वहीं पूर्व दिशा और आग्नेय दिशा साउथ ईस्ट दिशा में दिशा शूल लगा रहेगा। ऐसी स्थिति में यात्रा करने से बचना चाहिए इन दिशाओं में। लेकिन बहुत ज़्यादा आवश्यक होने पर दूध पी करके यात्रा का आरंभ कर सकते हैं। यह दिशा शूल दोष का परिहार हुआ। आइए अब बात करते हैं आज के शुभ ग्रह योगों की। आज सूर्योदयकालीन कुंडली में आश्रय योग, संख्या योग, सस महापुरुष योग, दुर्धर योग, अधम योग, उभयचर योग, शुभ कर्तरी योग, शंख योग, नीचभंग राजयोग, केंद्र त्रिकोण राजयोग और हर्ष योग का साथ मिलेगा। हर किसी की कुंडली में शुभ योग और अशुभ योग होते ही हैं। अब यह दूसरी बात है कि किसी कुंडली में शुभ योग, राजयोग, धन योग या बहुत इंपॉर्टेंट योग बहुत ज़्यादा होते हैं तो किसी की कुंडली में अशुभ योग ज़्यादा होते हैं। तो जिसकी कुंडली में शुभ योग ज़्यादा है वो बहुत शानदार लाइफस्टाइल जिएगा और जिनकी कुंडली में अशुभ योग ज़्यादा है वो एक प्रकार से सर्विसेज देने वाले, या फिर ये बोल सकते अभावों की ज़िंदगी जिएंगे, दुख भरी ज़िंदगी जिएंगे। और समाज में हम हमेशा देखते हैं एक बहुत ही लोअर कैटेगरी है अर्थात बहुत ही गरीब है और एक बहुत ही अमीर है। तो ये तो आपकी जो किस्मत है वो आपकी जन्म कुंडली है, क्योंकि जन्म कुंडली को देखने से ही पता चलेगा कि आप इस जन्म में क्या कुछ देखने वाले हैं, क्या कुछ प्राप्त करने वाले हैं। तो ऐसी स्थिति में यदि आपकी जिज्ञासा है राजयोग की कुंडली के प्रति तो स्क्रीन पर दिए हुए नंबर पर संपर्क करना है, आपको पूरी जानकारी दी जाएगी। और यदि आप अपनी राजयोग की कुंडली चाहते हैं तो घर बैठे आपको प्राप्त भी हो सकती है। आइए अब बात करते हैं लाख रुपए की बात। हर प्रकार के सुखों को पाने के लिए, अर्थात सात सुख होते हैं, सातों सुखों को पाने के लिए आप क्या करें, बहुत छोटा सा उपाय। ईशान कोण में, नॉर्थ ईस्ट कॉर्नर में पांच रंगों का झंडा आपको बनाना है और वो लगाना है। ओम सर्वेभ्यो देवेभ्यो नमः, इस मंत्र का 11 बार जाप करके अपने काम से घर से बाहर निकलना है। ये बहुत ज़्यादा अत्यंत दिव्य प्रयोग है, परिणाम आप खुद करके देख सकते हैं। आइए अब आरंभ करते हैं आज का राशिफल 12 अप्रैल 2021 के लिए। आरंभ करेंगे मेष राशि से। मेष राशि के लिए राशि से ट्वेल्थ हाउस में एक्सपेंसेस भाव में चंद्रमा विराजमान है। ये चंद्रमा शुभ नहीं माना जाता है, लेकिन यही चंद्रमा ग्यारह बजकर के अट्ठाईस मिनट पे या मान लीजिए ग्यारह बजकर के तीस मिनट पे अगली राशि में मेष राशि में प्रवेश कर जाएंगे, आपके लिए सुखद स्थितियों का निर्माण आरंभ हो जाएगा। आपके लिए यहाँ से इंप्रूवमेंट, उन्नति, प्रगति ये सब कुछ आरंभ हो जाएगी। तो जो स्टार्टिंग है दिन की वो थोड़ा सा सावधानी से आपको करनी है, उसके बाद में स्थितियां आपके पक्ष में है। नक्षत्र तारा सिद्धांत से भी साधक तारा का साथ और अष्टक वर्ग में 21 डॉट, ये कॉम्बिनेशन ग्यारह बजकर के तीस मिनट से पहले 67% पॉजिटिव है और उसके बाद में 100% पॉजिटिव है। ऐसी स्थिति में आज के दिन सुबह सुबह मानसिक और शारीरिक रूप से परेशान हो सकते हैं। जो काम धंधा है, जो भी आपका कैरियर फील्ड है, उसमें आपको कुछ ऐसी न्यूज़ सुनने को मिल सकती है, ऐसी अफवाहें सुनने को मिल सकती है, या फिर ऐसी सिचुएशन आ सकती है जिससे आपका लॉस हो या बहुत ज़्यादा आपको खर्च करना पड़े। जो परिवार वाले हैं वो भी आपको एक प्रकार से सपोर्ट नहीं करेंगे या आपके अंदर कमी निकालेंगे। लेकिन दोपहर के बाद में ग्यारह बजकर के तीस मिनट के बाद में स्थितियां एकदम आपके पक्ष में आएंगी। अर्थात आप ये बोल सकते हैं जैसे तख्ता पलट जाता है वैसे ही स्थितियां आ जाएंगी। तख्ता पलट तो नेगेटिव संदर्भ में हो सकता है, लेकिन मैं यहाँ आपको नेगेटिव समाप्त हो जाएगा और पॉजिटिव स्टार्ट हो जाएगा वो वाली स्थिति की सूचना दे रहा हूँ। तो ऐसी स्थिति में आप थोड़ा सा सावधान होकर के, मेंटली प्रिपेयर होकर के जो नेगेटिव टाइम पीरियड है उसको पार करना है। आज का लकी कलर है ग्रीन कलर और आज का लकी नंबर है नंबर 8। आइए अब बात करें वृषभ राशि की। आपकी राशि से इलेवंथ हाउस में लाभ भाव में चंद्रमा विराजमान है, ये बहुत शुभ स्थिति है। नक्षत्र तारा सिद्धांत के अनुसार विपत तारा का सात और अष्टक वर्ग में 29 डॉट, ये कॉम्बिनेशन इस चंद्रमा को 67% पॉजिटिव, 33% वीक बना देता है। लेकिन दोपहर को ग्यारह बजकर के तीस मिनट पे यही चंद्रमा 67% नेगेटिव, 33% ही आपके लिए बचाव का साधन बनाएगा, ये जरूर ध्यान रखिएगा। फिर भी आज के दिन आप में से जो भी लोग फाइनेंस का काम करते हैं, फाइनेंसर्स हैं, या वो लोग जो करेंसी का काम करते हैं, एजुकेशन फील्ड में हैं, ब्याज बटा या गिरवी का काम करने वाले लोग हैं, राजनीति क्षेत्र वाले लोग हैं, उनके लिए आज का चंद्रमा बहुत ज़्यादा शुभ भी होगा। तो दोपहर तक आपको मैक्सिमम काम या जो इम्पोर्टेंट काम है वो निपटा लेने चाहिए, क्योंकि उसके बाद में आपको टेंशन आने वाली है। आप बहुत ज़्यादा दुखी, परेशान या बहुत ज़्यादा आपको खर्चा करना पड़ सकता है। लेकिन आज दोपहर तक तो आपको इन्वेस्टमेंट में, आपके कैरियर में, आपके जॉब में फ़ायदा मिलेगा। और जो लोग नकद का काम करते हैं उनको सुबह सुबह ही बहुत अच्छी कमाई होने वाली है। कोई भी विवाद है उसके लिए आज सुबह सुबह बात कीजिए या स्टार्टिंग में ही आप उसके घर से होकर के आ जाइए। जो लिक्विड का काम करते हैं उनको आज गेन ज़्यादा मिलेगा। और जो भी आपके परिवार वाले हैं, जो खानदान वाले हैं, उनसे मिलना हो सकता है, सुखों में वृद्धि हो सकती है और आज बहुत अच्छा खाना पीना आपको मिलने वाला है। या ये बोल सकते हैं घर से निकलते समय जो आपकी पसंद का था वो सारी चीज़ें बनी हुई है, उससे आप बहुत ज़्यादा सुखी हैं या ये बोल सकते हैं बहुत अच्छा महसूस हो रहा है। आज का लकी कलर है व्हाइट कलर और आज का लकी नंबर है नंबर फोर। आइए अब बात करें मिथुन राशि की। आपकी राशि से टेंथ हाउस में, आपकी राशि से प्रोफेशन भाव में चंद्रमा विराजमान है। ये चंद्रमा बहुत ज़्यादा शुभ माना जाता है। हालांकि नक्षत्र तारा सिद्धांत से जन्म तारा का सात और अष्टक वर्ग में 26 डॉट, ये कॉम्बिनेशन इस चंद्रमा को 67% पॉजिटिव और 33% वीक बना देते हैं। और यही स्थिति ग्यारह बजकर के अट्ठाईस मिनट पे ये चंद्रमा जब मेष राशि में आ जाएगा तो भी 67% पॉजिटिव ही स्थिति रहने वाली है। तो ऐसी स्थिति में सारा दिन आपके लिए बहुत ज़्यादा बेटर है। आप में से जो भी लोग music, music equipment, insurance, marketing, कागज, कपड़ा, printing, textile, dyeing and painting, IT sector, software professionals, उन सभी के लिए चंद्रमा बहुत ज़्यादा शुभ है। गेन के अल्टीमेट चांसेस मिलने वाले हैं और सुबह भी और सुबह के बाद में भी कंटिन्यू आपके लिए बहुत अच्छा मौका है गेन का, सक्सेस का। राशि से टेंथ हाउस का चंद्रमा सुख देता है। जो भी आप एफर्ट करते हैं, जो भी आपका आज एम है, उस एम में आपको सक्सेस मिलती है। जो भी काम काज है, चाहे डे टू डे की एक्टिविटी है या कोई स्पेशल आपकी मीटिंग है, कोई शानदार कोई डील है, या ये बोल सकते हैं कोई स्ट्रेटजी, कोई प्लानिंग है, उसमें शानदार सक्सेस मिलने के योग हैं। बिजनेस में, कैरियर में, हर सेक्टर में, चाहे आप जॉब करते हैं, चाहे आप छोटे से छोटा स्नैक्स काउंटर चलाते हैं या बहुत बड़ी इंडस्ट्री चलाते हैं, आज आपको बहुत शानदार सफलता मिलने के योग है। हेल्थ बहुत अच्छी रहेगी, बहुत बड़े-बड़े लोगों से संपर्क होगा और जो आपका मनोरथ है, जो आपकी कामना है, उसको सिद्ध होने के लिए, उसको पूरा करने के लिए साधन बनेंगे, भाग्य का साथ मिलेगा। और साथ ही साथ जो लोग धार्मिक लोग हैं, आस्थावान लोग हैं, उनको बहुत अच्छा अनुभव होगा। आज का लकी कलर है ऑरेंज कलर और आज का लकी नंबर है नंबर टू। आइए अब बात करें कर्क राशि की। आपकी राशि से नाइन्थ हाउस में भाग्य भाव में चंद्रमा विराजमान है। ये चंद्रमा मिक्स रिजल्ट ही देता है।
नक्षत्र तारा सिद्धांत से भी प्रत्यारी तारा का साथ शुभ नहीं है और अष्टक वर्ग में 28 डॉट। ये कॉम्बिनेशन इस चंद्रमा को 50% पॉजिटिव 50% वीक बना देता है। लेकिन यही चंद्रमा दोपहर में ग्यारह बजकर के तीस मिनट पे जब ये मेष राशि में आ जाएगा, वहाँ से शुभ स्थिति आ जाएगी, 67% पॉजिटिव चंद्रमा हो जाएगा और 17 अप्रैल 2021 तक निरंतर, और 17 अप्रैल में भी ये बोल सकते हैं दोपहर को एक बजे तक ये चंद्रमा बहुत ज़्यादा शुभ फल देगा या बहुत ज़्यादा सक्सेस देगा। इस समय काल का आप फ़ायदा उठा सकते हैं, चाहे इन्वेस्टमेंट करके, शॉर्ट टर्म गेन करके या कोई डील करके, मार्केटिंग करके। राशि से नाइन्थ हाउस का चंद्रमा व्यक्ति को अपने कामकाज में कहीं न कहीं भयभीत करता है, व्यक्ति डरा हुआ सा रहता है, कोई अफवाह के कारण या इन्फॉर्मेशन मिलने के कारण, या मान लीजिए आपने कुछ गलत किया है और आपको सम्मान खोने का डर सता रहा है, आपको ऐसा लग रहा है कि आपके यहाँ पर गवर्नमेंट में से, चाहे वो टैक्सेशन हो सकता है, जीएसटी हो सकती है, एक्साइज वालों की कोई रेड हो सकती है या विजिलेंस वाली जो टीम आ सकती है, ऐसी स्थितियाँ हो सकती है। तो यदि आप बिजनेस करते हैं तो आपको सावधान रहना चाहिए और हमेशा लीगल ढंग से ही काम करना चाहिए। इलीगल करके आप फ़ायदा तो कमा लेंगे, लेकिन वो फ़ायदा आपको कहाँ नेगेटिव करेगा, कहाँ आपको चोट देगा, आप हमेशा अपसेट रहेंगे, हमेशा डरे हुए से रहेंगे क्योंकि आपने गलत किया है। तो ऐसी स्थिति में बहुत छोटा सा जीवन है, उस छोटे से जीवन को यदि आराम से जीना है, यदि आपने क्वालिटी टाइम स्पेंड करना है, क्वालिटी लाइफ जीनी है, तो फिर नेगेटिव चीज़ों से किनारा करना पड़ेगा। जो लोग जॉब में हैं उनको आज जॉब जाने का खतरा सता सकता है, मैनेजमेंट के साथ में झड़प हो सकती है, विवाद हो सकता है, या आपके सीनियर्स आपको बहुत ज़्यादा प्रेशराइज कर सकते हैं। और जो आज यात्रा पर है उनको सामान की या फिर आपको कोई मूल्यवान चीज़ों की, चाहे आपका मोबाइल चोरी हो जाए, चाहे आपका सामान चोरी हो जाए, और बहुत से लोगों को सामान के साथ साथ घर की चाबियां होती है वो भी निकल जाती है। ऐसी स्थिति में बहुत बड़ा नुकसान हो सकता है और आपको बहुत असुविधा भी हो सकती है। नाइन्थ हाउस फिफ्थ से फिफ्थ के लिए अतः शिक्षा और संतान के लिए बहुत ज़्यादा मायने रखता है और इसलिए हमेशा भावात भावम के सिद्धांत के अनुसार नाइन्थ हाउस का चंद्रमा संतान से मतभेद कराता है, स्पेशली पुत्रों के साथ में मतभेद ज़्यादा होता है। व्यवसाय में, इन्वेस्टमेंट में जहाँ तक संभव हो दोपहर को साढ़े ग्यारह बजे तक कोई भी बहुत बड़ी डील करने से बचिएगा। उसके बाद में स्थिति बहुत ज़्यादा आपके लिए अच्छी है, पॉजिटिव है, उसका इस्तेमाल आप कर सकते हैं। लेकिन सिर्फ और सिर्फ ग्यारह बजकर के तीस मिनट तक आप जहाँ तक हो सके अपने आप को रोक करके रखिएगा। आज का लकी कलर है ब्लू कलर और आज का लकी नंबर है नंबर सेवन। आइए अब बात करें सिंह राशि की। आपकी राशि से एट्थ हाउस में मारक भाव में चंद्रमा विराजमान है। ये चंद्रमा शुभ नहीं माना जाता है। हालांकि नक्षत्र तारा सिद्धांत के अनुसार क्षेम तारा, कल्याणकारी तारा का साथ शुभ है और अष्टक वर्ग में 31 डॉट। ये कॉम्बिनेशन 67% आपका बचाव करेगा, 33% आपको फिर भी दुख भोगना पड़ेगा, परेशानियां आपको आएंगी। लेकिन दोपहर को साढ़े ग्यारह बजे यही चंद्रमा जब मेष राशि में प्रवेश कर जाएंगे, 100% पॉजिटिव हो जाएंगे। तो ऐसी स्थिति में आपके दिन की शुरुआत से साढ़े ग्यारह बजे तक आपको अपने ऊपर बहुत ज़्यादा कंट्रोल रखना है। ऑफिस जा रहे हैं, फैक्ट्री जा रहे हैं, शोरूम जा रहे हैं, कोई भी काम के लिए जा रहे हैं, जहाँ तक संभव हो अपने आप पर संयम रखें।
नेगेटिव स्थितियों से बचें, बहुत स्पीड में ड्राइव करने से बचें या अभद्र भाषा का इस्तेमाल करने से बचें। यहाँ तक यदि आपने समय निकाल दिया तो फिर आपके लिए बहुत ज़्यादा शुभ स्थिति है, आपके लिए कंफर्टेबल सिचुएशन है। राशि से एट्थ हाउस का जन्म रूखा व्यवहार कराता है, कोई न कोई विवाद, अनहोनी घटनाएं या विपत्तियों का सामना करना पड़ता है। रोग से, एक्सीडेंट से, चोट या दुर्घटना का सामना करना पड़ सकता है और बहुत से लोगों को जहरीले जीव जंतुओं के काटने से दुखी परेशान होना पड़ता है। अनिष्ट की आशंका यहाँ पर बहुत ज़्यादा बलवान है, स्पेशली साढ़े ग्यारह बजे तक, वहाँ तक आपको सावधान रहना ही पड़ेगा। आज का लकी कलर है येलो कलर और आज का लकी नंबर है नंबर नाइन। आइए अब बात करें कन्या राशि की। आपकी राशि से सेवंथ हाउस में दाम्पत्य सुख भाव में चंद्रमा विराजमान है। ये चंद्रमा बहुत ज़्यादा शुभ माना जाता है। नक्षत्र तारा सिद्धांत के अनुसार जन्म तारा का सात और अष्टक वर्ग में 27 डॉट, ये कॉम्बिनेशन 67% पॉजिटिव फल दे रहा है। आज के दिन विशेषकर साढ़े ग्यारह बजे तक भी सही आप में से जो भी लोग लिक्विड का काम करते हैं, दूध का काम या कोल्ड ड्रिंक का काम, परफ्यूम का काम, सेंट का काम, कांच के सामान का काम, टूर्स एंड ट्रैवलिंग से संबंधित, टूरिज्म से संबंधित जो भी काम काज करने वाले लोग हैं वो आज ज़्यादा गेन करेंगे, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी सक्सेस पाएंगे। ऐसी स्थिति में साढ़े ग्यारह बजे तक आपको अपना काम निपटा लें, सौदेबाजी कर लें, वो जरूर आपको ध्यान रखना पड़ेगा। टाइम मैनेजमेंट आपको सीखना पड़ेगा। राशि से सातवें भाव में आया हुआ चंद्रमा फाइनेंशियली सपोर्ट करता है। स्पेशली वो लोग जो लेन देन करते रहते हैं, ट्रेडिंग में हैं, चाहे वो ट्रेडिंग शेयर मार्केट के थ्रू करें, कमोडिटी के थ्रू करें या अपने बिजनेस में करें, आपके लिए बहुत ज़्यादा गेन के साधन आपको मिलेंगे। वाहन का सुख, बहुत अच्छा स्वास्थ्य, या ये बोल सकते हैं कि रोगों से राहत मिलेगी। मेंटली बहुत ज़्यादा सुखी और बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंट आप रहेंगे और उससे जो बिजनेसमैन है उनको अपने बिजनेस में लाभ दिखाई देगा, जो जॉब में उन्हें बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल कंडीशन या फिर जॉब स्विच करने के लिए सही लोगों से मेल मुलाकात हो सकती है। सब मिला करके ये चंद्रमा राशि से सेवंथ हाउस का चंद्रमा उन्नति देता है, लेकिन ये उन्नति सिर्फ और सिर्फ साढ़े ग्यारह बजे तक है। उसके बाद में राशि से एट्थ हाउस में चंद्रमा आ जाएगा, मारक भाव में चंद्रमा आ जाएगा, वहाँ से अपसेट की स्थिति आ जाएगी। आपको अपने ऊपर भी कंट्रोल रखना पड़ेगा और साथ ही साथ अपने आचरण पर भी कंट्रोल रखना पड़ेगा। जितना आप संयम बरत सकते हैं उतना आप संयम बरतें। सामने वाले का समय खराब हुआ, वो नेगेटिव स्थिति होकर के आपके ऊपर अटैक कर सकता है, लेकिन आपका यदि चंद्रमा भी नेगेटिव हुआ तो आपको भी भुगतना पड़ सकता है। तो ऐसी स्थिति में अपनी सेफ्टी आपको ढूंढनी पड़ेगी। आज के दिन जो भी आप एफर्ट करेंगे उसका इम्पैक्ट बड़ों पर बहुत अच्छा रहेगा। जो लोग यात्रा पर हैं उनको सावधान रहने की सलाह दे रहा हूं। यदि यात्रा आपकी साढ़े ग्यारह बजे तक कंप्लीट हो जाती है तो बहुत अच्छी स्थिति है, उसके बाद में असुविधाएं आरंभ हो जाएगी। सब मिला करके साढ़े ग्यारह बजे तक आप बहुत ज़्यादा स्ट्रेंथ में, पॉजिटिव स्थिति में, उसके बाद में नेगेटिव जोन में आप एंटर कर जाएंगे, ये ध्यान रखिएगा। आज का लकी कलर है ब्राउन कलर और आज का लकी नंबर है नंबर एट। आइए अब बात करें तुला राशि की।
आपकी राशि से सिक्स हाउस में रोग भाव में चंद्रमा विराजमान है। ये चंद्रमा शुभ माना जाता है। नक्षत्र तारा सिद्धांत से विपत तारा का साथ शुभ नहीं है और अष्टक वर्ग में 21 डॉट, ये कॉम्बिनेशन 67% पॉजिटिव है। आज के दिन स्पेशली आप में से जो भी लोग राजनीतिक क्षेत्र में हैं, अनाज का काम करते हैं, गोल्ड का काम करते हैं, जेम्स एंड ज्वेलरी का काम करते हैं, लाइजनिंग का काम करते हैं या ब्यूरोक्रेट्स हैं, गवर्नमेंट सर्विस में हैं, बहुत बड़े पद पर है, आपके लिए आज का चंद्रमा बहुत ज़्यादा शुभ है। एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी आपको कोई न कोई सक्सेस मिलने के योग है। दोपहर के बाद में भी चंद्रमा उतना ही शानदार रहने वाला है, क्योंकि साढ़े ग्यारह बजे यही चंद्रमा राशि से सेवंथ हाउस में आ जाएगा, तो राशि से सेवंथ हाउस में भी चंद्रमा को शुभ ही बोला जाता है, तो नेगेटिव कंडीशन तो आसपास भी नहीं है। ऐसी स्थिति में राशि से सिक्स्थ हाउस में आया हुआ चंद्रमा फाइनेंशियल गेन देता है, इन्वेस्टमेंट में फ़ायदा देता है और आपके रिसोर्सेज से आपको फ़ायदा मिलता है। रिसोर्सेज नए डेवलप हो सकते हैं, जो ऑलरेडी रिसोर्सेज है उनसे गेन मिल सकता है। बहुत अच्छी हेल्थ, इनकम के साधन बन सकते हैं, या फिर ये बोल सकते हैं कि आपको कोई ना कोई ऐसा एक और तरीका मिल सकता है जो आपकी इनकम को इम्प्रूव कर जाए, आपकी इनकम को बढ़ा दे। आनंद, यश, एप्रिसिएशन, अचीवमेंट, प्रोग्रेस, ये सब कुछ आपको नसीब में है, ये सब कुछ आपको भाग्यवशात मिलने वाली, लेकिन उसके लिए मेहनत तो करनी पड़ेगी, थोड़ा सा प्रयास तो करना पड़ेगा। जो यंगस्टर्स हैं उनको अपोजिट जेंडर के फ्रेंड अट्रैक्ट करेंगे, उनके साथ में दोस्ती हो सकती है। और जो लोग वर्क फ्रॉम होम कर रहे हैं उनको बहुत अच्छे ढंग से काम करने का मौका मिलेगा, बहुत अच्छा गेन होगा, शत्रुओं की शांति होगी और नए इन्वेस्टमेंट या इन्वेस्टमेंट को इनकैश करने से भारी लाभ हो सकता है। जो यात्रा करना चाहते हैं उनकी यात्रा सुखद और लाभदायक होगी। आज का लकी कलर है येलो कलर और आज का लकी नंबर है नंबर एट। आइए अब बात करें वृश्चिक राशि की। आपकी राशि से फिफ्थ हाउस में शिक्षा और संतान भाव में चंद्रमा मौजूद है। ये चंद्रमा मिक्स रिजल्ट ही देते हैं। नक्षत्र तारा सिद्धांत के अनुसार साधक तारा का सात और अष्टक वर्ग में ट्वेंटी नाइन डॉट, ये कॉम्बिनेशन साढ़े ग्यारह बजे तक इस चंद्रमा को 75% पॉजिटिव देता है या रिजल्ट देता है, लेकिन साढ़े ग्यारह के बजे बाद में यही चंद्रमा 100% पॉजिटिव हो जाएंगे। वैसे आज के दिन आप में से जो भी लोग land and building, building material, construction, hotel restaurant, खाने पीने की चीज़ें, चाहे वो नमकीन का काम करते हैं, ईटेबल गुड्स का काम कर सकते हैं, किराने का काम कर सकते हैं, स्नैक्स काउंटर लगाने वाले हो सकते हैं या कंस्ट्रक्शन मजदूर हो सकते हैं, बिजली का काम करने वाले हो सकते हैं, इलेक्ट्रिशियन हो सकते हैं, उन सभी लोगों को आज के दिन भारी लाभ मिलेगा या जो भी काम करेंगे उसमें एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी गेन मिल सकता है, या यदि आपका बिजनेस है तो आप बहुत ज़्यादा व्यस्त रहने वाले हैं। राशि से फिफ्थ हाउस का चंद्रमा ऑब्स्टिकल्स देते हैं, मन में अशांति देते हैं और बुरी आसक्ति दुर्भावनावश किसी से मिलने चले जाएं तो साजिश के अंदर फंस जाते हैं। आज के दिन कोई न कोई प्रियजन का शोक समाचार मिलने की स्थिति भी है। ऐसी स्थिति में साढ़े ग्यारह बजे तक आपको अपने आप को मेंटली प्रिपेयर रखना पड़ेगा। ऐसी कोई सूचना आ जाती है तो घबराने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि हम सब एक जीवन चक्र में बंधे हुए हैं। राशि से फिफ्थ हाउस का चंद्रमा स्टमक, इंटेस्टाइन, इन सब चीज़ से प्रॉब्लम भी देता है, क्योंकि इसको रिप्रेजेंट करने के लिए फिफ्थ हाउस होता है।
तो ऐसी स्थिति में गैस ट्रबल या कोई उनको पेट से संबंधित पसलियों में दर्द की स्थिति इन सब के कारण हो सकती है। जो आज यात्रा करने वाले हैं सुबह सुबह, उनको यात्रा में असुविधा हो सकती है। ऐसी स्थिति में ग्यारह बज के तीस मिनट के बाद में यात्रा करेंगे तो स्थितियाँ बहुत ज़्यादा बेटर है। आज के दिन इन्वेस्टमेंट करने से बचना है और साथ ही साथ संतान के साथ में आर्ग्यूमेंट करने से भी बचना है, अन्यथा समाधान कुछ नहीं होगा, आपस में रिश्ते खराब हो जाएंगे। आज का लकी कलर है नेवी ब्लू और आज का लकी नंबर है नंबर एट। आइए अब बात करें धनु राशि की। आपकी राशि से फोर्थ हाउस में सुख भाव में चंद्रमा मौजूद है। ये चंद्रमा सुख देता नहीं है। नक्षत्र तारा सिद्धांत के अनुसार मित्र तारा का साथ और अष्टक वर्ग में थर्टी वन डॉट, ये कॉम्बिनेशन सिक्सटी सेवन परसेंट आपका बचाव करेगा। थर्टी थ्री परसेंट फिर भी आपको दुख भोगने पड़ सकते हैं। लेकिन दोपहर को साढ़े ग्यारह बजे यही चंद्रमा मेष राशि में आ जाएंगे तो थोड़ी राहत मिलेगी। हालांकि सिक्सटी सेवन परसेंट यों की यों ही रहेंगे, अतः सिक्सटी सेवन परसेंट चंद्रमा सारे दिन पॉजिटिव बना रहेगा। वैसे आज के दिन आप में से जो भी लोग fashion, cosmetic, readymade garment, event, entertainment, media, electronics, gems and jewellery या एंटीक और हैंडीक्राफ्ट से संबंधित काम करने वाले, टीवी या फिल्म लाइन से संबंधित काम करने वाले, सॉफ्टवेयर से संबंधित काम करने वाले, इंटीरियर डेकोरेशन से संबंधित काम करने वाले लोग ज़्यादा फायदे में रहेंगे, ज़्यादा आज गेन कमाएंगे, कोई बहुत बड़ी उनको डील भी मिल सकती है। लेकिन राशि से फोर्थ हाउस का चंद्रमा घर और परिवार में विवाद देता है, आपको घर वालों का दुश्मन बना देता है और ऐसे में मेंटली बहुत ज़्यादा अपसेट हो सकते हैं, मन में एक प्रकार से उच्चाटन आ सकता है या इतना ज़्यादा दुखी हो सकते हैं कि घर से दूर निकल सकते हैं या फिर थोड़ी देर के लिए बाहर चले जाएंगे जिससे मन में शांति हो। जो वृद्ध लोग हैं उनको छाती या पेट में दर्द हो सकता है, बेचैनी या घबराहट का सामना हो सकता है। ऐसी स्थिति में आपको आर्ग्यूमेंट से बचना चाहिए। जो भी स्थितियां आएँ एक सेंटेंस बोल करके साइड में कर दीजिए कि ऐसी स्थितियों का हम जो भी अपने को डिस्कशन करना है वो कल करेंगे, आज के दिन आप सिचुएशन को हैंडल ही मत करिए। जो भी काम काज करेंगे, चाहे आप जॉब करते हैं चाहे बिजनेस करते हैं, आपको ऑब्स्टिकल्स का कोई ना कोई प्रॉब्लम का सामना करना पड़ेगा, लेकिन वो सामना ग्यारह बजकर के तीस मिनट के बाद में कुछ राहत भी देगा। अतः वहाँ तक आपको समय को बहुत अच्छे ढंग से हैंडल करना है। आज के दिन आपको नींद कम आएगी या फिर खाने पीने में असुविधाएं ज़्यादा महसूस होंगी। साढ़े ग्यारह बजे के बाद में आपको इन्वेस्टमेंट से भी बचना है और साथ ही साथ यदि कोई रिलेशनशिप में, प्रेम प्रसंगों में, तो उनको मिलने से बचना पड़ेगा या बहुत सोच समझ करके बात करनी पड़ेगी, अन्यथा विवाद जन्म ले सकते हैं। आज का लकी कलर है रेड कलर और आज का लकी नंबर है नंबर फाइव। आइए अब बात करें मकर राशि की। आपकी राशि से थर्ड हाउस में पराक्रम भाव में चंद्रमा विराजमान है। ये चंद्रमा शुभ माना जाता है। नक्षत्र तारा सिद्धांत के अनुसार अधिमित्र तारा का साथ और अष्टक वर्ग में फोर्टी डॉट, ये कॉम्बिनेशन इस चंद्रमा को हंड्रेड परसेंट पॉजिटिव बना देते हैं।
लेकिन यही चंद्रमा दोपहर को साढ़े ग्यारह बजे, ग्यारह बजकर के तीस मिनट पे अगली राशि में मेष राशि में चला जाएगा। वहाँ से आपके लिए नेगेटिव स्थिति भी आ सकती है, अर्थात आपके लिए अनकंफर्टेबल सिचुएशन आ जाएगी। ऐसी स्थिति में जो भी इंपॉर्टेंट काम है वो आप सुबह सुबह कर दीजिए, साढ़े ग्यारह बजे तक कंप्लीट कर दीजिए। चाहे इंपॉर्टेंट मीटिंग है, चाहे बैंक का काम है, कैश के लेन देन का काम है, कोई डील करनी है, कोई एग्रीमेंट करना है, कोई रजिस्ट्री करानी है या कोई जुडिशरी में काम है, सुबह सुबह उसको करना आपके लिए ज़्यादा बेटर है। उसके बाद में स्थितियां आपके लिए स्ट्रगल वाली हो जाएंगी। वैसे आज के दिन आप में से जो भी लोग फाइनेंस का काम करते हैं, फाइनेंशियल ब्रोकरेज का काम करते हैं, करेंसी का काम करते हैं, एजुकेशन सेक्टर में है या बेकरी और कन्फेक्शनरी का काम करते हैं, ब्याज बटे या डिस्काउंट या गिरवी का काम करने वाले लोग ज़्यादा लाभ में रहेंगे, ज़्यादा फायदा कमाएंगे साढ़े ग्यारह बजे तक। उसके बाद में स्थितियां हर किसी के लिए नेगेटिव है जो भी मकर राशि के लोग हैं। लेकिन साढ़े ग्यारह बजे तक फाइनेंशियल गेन, हेल्थ बहुत अच्छी रहेगी। जो भी आपके विरोधी है, जो भी आपके कॉम्पिटिटर्स हैं, उन पर आप बहुत अच्छा कंट्रोल स्थापित कर लेंगे और साथ ही साथ धैर्य और मन में प्रसन्नता रहेगी। जो फ्रेंड सर्कल या जो भी आपके सर्कल में लोग हैं उनका आपको साथ मिलने से बहुत ज़्यादा मेंटली रिलैक्स रहेंगे। लेकिन दोपहर के बाद में यदि आप सोचेंगे कि आपको साथ मिल जाए आपके सर्कल का, तो वो सब अपने अपने कार्य में व्यस्त होने के कारण आपको अशांति, अनकंफर्टेबल सिचुएशन का सामना करना पड़ेगा। आज का लकी कलर है येलो कलर और आज का लकी नंबर है नंबर फोर। आइए अब बात करें कुंभ राशि की। आपकी राशि से सेकंड हाउस में धन और संपत्ति भाव में चंद्रमा विराजमान है। ये चंद्रमा मिक्स रिजल्ट देने के लिए माना जाता है। नक्षत्र तारा सिद्धांत से अधिमित्र तारा का सात और अष्टक वर्ग में 29 डॉट, ये कॉम्बिनेशन इस चंद्रमा को 67% पॉजिटिव, 33% वीक बना देता है। लेकिन दोपहर में ग्यारह बजकर के तीस मिनट पे जब ये चंद्रमा मेष राशि में आ जाएगा, राशि से थर्ड हाउस में आ जाएगा, तब यही चंद्रमा 100% पॉजिटिव बन जाएगा। उसके बाद में बहुत शानदार गेन, उपलब्धि, अचीवमेंट, प्रोग्रेस आपको मिलेगी। तो ऐसी स्थिति में टाइम का मैनेजमेंट करना है कि आपको अपने दिन की शुरुआत या अपने इंपॉर्टेंट कामों की शुरुआत ही साढ़े ग्यारह बजे के बाद में करनी है। उसके बाद में आपके लिए बहुत ज़्यादा स्मूथ स्थिति है या ये बोल सकते हैं गेन की सिचुएशन ज़्यादा है। वैसे आज के दिन जो भी लोग fashion and cosmetic, readymade garment, event and entertainment, media, electronics, gems and jewellery या फिर सिगरेट, शराब या तंबाकू का काम करते हैं, आईटी सेक्टर में है, सॉफ्टवेयर में है, उनके लिए ज़्यादा अच्छी स्थिति है, ज़्यादा गेन, ज़्यादा काम, ज़्यादा प्रॉफिट की संभावना है। राशि से सेकंड हाउस का चंद्रमा जो कि साढ़े ग्यारह बजे तक ही है, मेंटली अनसेटिस्फाइड करेगा। सर दर्द, गर्दन का दर्द या फिर दांत का दर्द आपको बहुत ज़्यादा परेशान करेगा। कोई इनको महिला के हाथों अपमानित हो सकते हैं, चाहे ऑफिस में या, या घर पे, और या फिर राह में जाते हुए, ऑफिस जाते हुए। ऐसी स्थिति में अपने ऊपर कंट्रोल भी करना है और कोई भी विवादास्पद स्थिति हो, जितनी जल्दी उसको टैकल कर सकते हैं, कंट्रोल कर सकते हैं, वो आपके लिए सही है। बिना बात ही शत्रुता हो सकती है या नेगेटिव फल आपको मिल सकते हैं, इसकी आप ध्यान रखिएगा, सावधानी रखिएगा। आज का लकी कलर है ऑरेंज कलर और आज का लकी नंबर है नंबर सेवन।
आइए अब बात करें मीन राशि की। आपकी राशि भाव में फर्स्ट हाउस में ही चंद्रमा विराजमान है, ये बहुत ज़्यादा शुभ माना जाता है। नक्षत्र तारा सिद्धांत से मित्र तारा का साथ और अष्टक वर्ग में 25 डॉट, ये कॉम्बिनेशन इस चंद्रमा को 100% पॉजिटिव बना देते हैं। लेकिन यही चंद्रमा ग्यारह बजकर के तीस मिनट पे अगली राशि में मेष राशि में चले जाएंगे, तब उतने ज़्यादा इंपॉर्टेंट, उतने ज़्यादा पॉजिटिव नहीं रह पाएंगे, क्योंकि राशि से सेकंड हाउस का चंद्रमा मिक्स रिजल्ट ही देता है और वहाँ पर यही चंद्रमा 67% पॉजिटिव और 33% वीक हो जाएगा। स्थान परिवर्तन होने से 33% का फर्क आ जाएगा, ये ध्यान रखिएगा। आज के दिन स्पेशली आप में से जो भी लोग मेटल का, मेडिसिन का, केमिकल का, ऑटोमोबाइल का, पेट्रोलियम प्रोडक्ट का काम करते हैं, मशीनरी, लॉजिस्टिक, या फिर वे लोग जो मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर से संबंधित लोग हैं या ट्रांसपोर्ट का काम करते हैं, उन लोगों के लिए आज का चंद्रमा बहुत ज़्यादा शानदार है, बहुत ज़्यादा गेन मिलने की संभावना है, लेकिन ग्यारह बजकर के तीस मिनट तक। साथ ही साथ वे लोग भी जो मैकेनिक हैं, केमिस्ट हैं, प्लम्बर हैं, इलेक्ट्रिशियन हैं, सर्विस प्रोवाइडिंग इंडस्ट्री वाले लोग हैं, वो भी सफल रहेंगे, वो भी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी गेन कर सकते हैं। राशि से फर्स्ट हाउस का चंद्रमा ग्यारह बजकर के तीस मिनट तक फ़ायदा कमाने के लिए, गेन कमाने के लिए, इनकम बढ़ाने के लिए, अपना काम निकलवाने के लिए बहुत अच्छा समय है। बड़े-बड़े लोगों से मुलाकात हो सकती है और जो लोग मीटिंग करना चाहते हैं, चाहे आप मार्केटिंग में, चाहे आप मेडिकल टीम का हिस्सा है, चाहे आप राजनीतिक क्षेत्र में, इंश्योरेंस सेक्टर में, आज आपको सुबह-सुबह बहुत ज़्यादा मीटिंग कर लेनी चाहिए, उसका फ़ायदा आपको मिलेगा। जो लोग सुख और आनंद चाहते हैं उनको भी इस समय काल इस्तेमाल करना चाहिए, लेकिन फाइनेंशियल गेन के और अपनी इनकम को इम्प्रूवमेंट करने के लिए, नए इन्वेस्टमेंट को करने के लिए, इन्वेस्टमेंट को इनकैश करने के लिए साढ़े ग्यारह बजे तक का समय आपके लिए टाइमलाइन है, उसका इस्तेमाल जरूर करें, उससे आपको फ़ायदा मिल सकता है, या ये बोल सकते हैं सारे दिन का फ़ायदा आपको कुछ घंटों में मिल सकता है। आज का लकी कलर है व्हाइट कलर और आज का लकी नंबर है नंबर टू। ये तो हुई बात आज के राशिफल की। आइए अब बात करते हैं आज के विशेष उपाय की। अपनी राशि के अनुसार नवरात्रि में माता की कृपा पाने के लिए कौन से रूप का पूजन करें और क्या-क्या पाठ कर सकते हैं। आरंभ करते हैं मेष राशि से। मेष राशि के लोगों को अपनी कामना पूर्ति करने के लिए स्कंद माता की पूजा करनी चाहिए और इस दिन माता की कृपा पाने के लिए दुर्गा सप्तशती या दुर्गा चालीसा का पाठ भी करना चाहिए। अब बात करते हैं वृषभ राशि की। वृषभ राशि के लोगों को विशेष रूप से महागौरी की उपासना करनी चाहिए और ललिता सहस्त्रनाम का पाठ करने से अविवाहित कन्याओं को अच्छे वर की प्राप्ति हो सकती है। अब बात करते हैं मिथुन राशि की। मिथुन राशि के लोगों के लिए माँ ब्रह्मचारिणी की उपासना पूजा करना बहुत शुभ फलदायक होता है और मिथुन राशि के लोगों को रोजाना तारा कवच का पाठ करना चाहिए। ऐसा करने से उन्हें ज्ञान की प्राप्ति बहुत शीघ्र होगी। अब बात करते हैं कर्क राशि की। कर्क राशि के लोगों को माँ शैलपुत्री की पूजा उपासना करना शुभ रहेगा और आपको नवरात्रि में लक्ष्मी सहस्त्रनाम का पाठ करना चाहिए। ऐसा करने से आपके मन में किसी भी तरह का कोई भी भय नहीं रहेगा और आर्थिक उन्नति तो बहुत शानदार होगी।
सिंह राशि। सिंह राशि के जातकों को माँ कुष्मांडा की साधना, पूजा, उपासना करनी चाहिए और जीवन में हर क्षेत्र में सफलता पाने के लिए दुर्गा मंत्रों की कम से कम पांच माला का जाप करना चाहिए, जो भी मंत्र आप डिसाइड करें। अब बात करते हैं कन्या राशि की। कन्या राशि के लोगों को माँ ब्रह्मचारिणी की उपासना करनी चाहिए। विद्या से जुड़े सभी परेशानियां दूर करने के लिए जो भी स्टूडेंट हैं या जो भी ग्रेजुएट या पोस्ट ग्रेजुएट कर रहे हैं, कोई भी डिपार्टमेंट का एग्जाम दे रहे हैं, इसके लिए लक्ष्मी के मंत्रों का आपको जाप करना चाहिए और या फिर सरस्वती के मंत्रों का जाप करना चाहिए। आइए अब बात करें तुला राशि की। तो जो तुला राशि के लोग हैं उन्हें देवी महागौरी की पूजा उपासना करनी चाहिए और नवरात्रि के नौ दिनों में माँ काली चालीसा या काली का मंत्र या फिर दुर्गा सप्तशती के प्रथम चरित्र का पाठ करना चाहिए। और जो अनमेरिड कन्याएं हैं उनको इस दिन माता की आराधना करने से उत्तम वर की प्राप्ति हो सकती है। अब बात करते हैं वृश्चिक राशि की। वृश्चिक राशि के जातकों को स्कंद माता की पूजा उपासना करनी चाहिए। ऐसा करने से आपको विशेष फलों की प्राप्ति या विशेष कामनाओं की पूर्ति हो सकती है। अब बात करते हैं धनु राशि की। धनु राशि के लोगों को मां चंद्रघंटा की उपासना करनी चाहिए। ऐसा करने से आपके मन के सारे भय और परेशानियां, बाधाएं दूर हो सकती है। अब बात करते हैं मकर राशि की। मकर राशि के जातकों को काल रात्रि की पूजा करनी चाहिए और आप लोगों को नवार्ण मंत्र का इस नवरात्रि में अधिक से अधिक जाप करना चाहिए। ऐसा करने से आपके जीवन में कोई भी वस्तु का अभाव नहीं रहेगा। आइए अब बात करें कुंभ राशि की। तो कुंभ राशि के लोगों को माँ कालरात्रि की पूजा उपासना करना बहुत शानदार, बहुत शुभ फलदायक होगा। और आप लोगों को देवी कवच का पाठ रोजाना करना है। और ऐसा माना जाता है कि आपके जीवन में अंधकार और निराशा जो भी है, मार्गदर्शन करने के लिए देवी पूजा उपासना करना या फिर रोजाना देवी कवच का पाठ करना बहुत ज़्यादा शुभ फलदायक रहेगा। अब बात करते हैं मीन राशि की। मीन राशि के लोगों को माँ चंद्रघंटा की पूजा उपासना करनी चाहिए, बहुत ज़्यादा शुभ फल मिलेंगे। और हल्दी की माला से बगलामुखी मंत्र का जाप करना चाहिए। कोई भी, चाहे वो ग्रह दोष हो, चाहे वो ज्ञात और अज्ञात शत्रु हो, चाहे वो रोग हो, क्योंकि शरीर में जो शत्रु है वो भी शत्रु समाप्त होंगे और जो आपके दैहिक शत्रु है वो भी समाप्त होंगे। और जो ज्ञात और अज्ञात है, बहुत से लोग हैं जो आपको पता ही नहीं होगा वो आपके शत्रु हैं, लेकिन वो आपके पीछे से साजिश करते रहते हैं। उनकी समाप्ति के लिए, उनकी शांति के लिए भी बगलामुखी का मंत्र जाप करना बहुत ज़्यादा शुभ है। और आप में से जो भी लोग इस नवरात्रि के इन नौ दिनों में विशेष पूजा उपासना करना चाहते हैं, उनके लिए तो ये वरदान है ही है।
लेकिन साथ ही साथ अपने जीवन में धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष, इन सबको पाने के लिए भी दस महाविद्या कवच जो दुर्गा से संबंधित है उसको धारण करना, उसका निर्माण कराना भी बहुत ज़्यादा शुभ है, क्योंकि बगलामुखी भी उसमें से एक है। तो जब आप दस महाविद्या कवच धारण करेंगे तब आपको अपने जीवन के सातों सुख उसको प्राप्त करने के लिए जो भी आप एफर्ट करते हैं, एफर्ट आप भी कर रहे हैं और एफर्ट मैं भी कर रहा हूँ, हर कोई अपना अपना एफर्ट कर रहा है, लेकिन कोई व्यक्ति बहुत ज़्यादा सफल हो जाता है तो कोई उतना सफल नहीं हो पाता है। तो ऐसी स्थिति में जो भी सपोर्ट मिल सकता है, जो भी आपको सहायता मिल सकती है अपने खुद के कर्मों में, अपने खुद के कामना पूर्ति में, उसके लिए दस महाविद्या कवच बहुत ज़्यादा शुभ है। और बहुत बार मैं आपको बतलाता हूँ, अलग अलग कामनाओं के लिए अलग अलग कवच भी होते हैं। हेल्थ के लिए महामृत्युंजय कवच होता है। जो शेयर में, जो कमोडिटी में जो कंटिन्यू इन्वेस्टमेंट करते रहते हैं उनके लिए धंधा यक्षिणी कवच है। जो भविष्य के बारे में झांकना चाहते हैं, जो खुद ज्योतिषी बनना चाहते हैं, उन लोगों को पंचांगुली कवच धारण करना चाहिए। पंचांगुली की उपासना, पूजा, आराधना, साधना करना बहुत ज़्यादा शुभ रहेगा। जिन लोगों को घर में क्लेश है वो लोग गृह क्लेश निवारण के लिए जो भी कल्पित है, मान लो कोई भी एक पर्सन है उसकी वजह से घर में हमेशा क्लेश होते रहते हैं, उसको पहना सकते हैं, उससे शांति आएगी। तो जो आपकी कामना पूर्ति उसके लिए कवच का निर्माण होता है समस्या समाधान के लिए। जो व्यक्ति पूजा पाठ नहीं कर पाते हैं उनके लिए हम बनाते हैं कवच। और आप अपनी समस्या के अनुसार, आप अपनी कामना के अनुसार, आप अपनी जन्म कुंडली के द्वारा भी जो कवच है वो जान सकते हैं। और उसके लिए स्क्रीन पर जो नंबर दिए हुए हैं उस पर संपर्क स्थापित करना है। आपको अपनी कामना, अपनी समस्या बतानी है। जो भी टीम मेंबर है वो आपकी पूरी पूरी सपोर्ट करेंगे, आपको परामर्श देंगे। और यदि समस्या गंभीर हुई तो आपका जो बर्थ डिटेल है वो मुझ तक आएगी, मैं उन्हें कन्वे करूंगा कि कौन सा कवच, क्या उपाय आपके लिए शुभ रहेगा। तो ऐसी स्थिति में संपर्क तो आपको स्थापित करना होगा। तो ये था आज का राशिफल और आज का उपाय, क्योंकि कल आने वाले कल में एक साथ में दो काम होने वाले हैं। एक तो हिंदू नव संवत्सर आरंभ होने वाला है, उसके लिए भी विशेष एपिसोड मैंने बना करके इस चैनल पर अपलोड किया है कि संवत 2078 में इस देश का भविष्य क्या होने वाला है, स्पेशली भारत के लिए। और ठीक इसी दिन नवरात्रि की स्थापना भी है, उसका क्या मुहूर्त रहेगा, क्या पूजा करनी चाहिए, वो भी आप जान पाएंगे थर्टीन्थ के एपिसोड में। और हो सकता है अलग से भी एक एपिसोड बना करके आपकी सुविधा के लिए मैं अपलोड करूं ताकि आपको सुविधा रहे। मैं कामना करता हूं कि आप स्वस्थ रहें, प्रसन्न रहें और सुरक्षित रहें। अपना और अपने परिवार का, छोटे-छोटे बच्चों का और घर के बुजुर्गों का विशेष ख्याल रखें और हाँ, अपने घर की गृह लक्ष्मियों का सम्मान करें। आप सभी को मेरा नमस्कार, बहुत-बहुत शुभकामनाएं। ईश्वर आपकी रक्षा करे, माता रानी आपकी रक्षा करे। बहुत-बहुत धन्यवाद।